मेरे हाथ में ये कोई स्मार्ट वॉच नहीं है, ये लिटरली एक स्मार्टफोन है जिसके अंदर आप कोई भी प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करके यूज कर सकते हैं, फोन कॉल कर सकते हैं, वाईफाई यूज कर सकते हैं, गूगल मैप्स यूज कर सकते हैं, वीडियोस देख सकते हैं, सारी चीजें जो आप एक स्मार्टफोन से आप यहाँ पे कर सकते हैं ना, वो सब यहाँ पर भी आप कर सकते हैं। ये एक स्मार्टफोन है जो आपको वॉच के शेप और साइज में देखने को मिलता है और इसका नाम है Fire Boltt dream और इसे कहा गया है रिस्ट फोन यहाँ पे, यानी कि एक ऐसा फोन जिसे आप अपनी कलाई के ऊपर यहाँ पे पहन सकते हैं। अब आखिर इस वॉच में और जो दूसरी वॉचेज आती है मार्केट में उसके अंदर डिफरेंस क्या होता है? सबसे पहली चीज, जो दूसरी वॉचेज आती है वो आर टी ओ एस पे चलती है, उसके अंदर फंक्शनलिटी लिमिटेड रहती है और लिमिटेड चीज आप कर सकते हैं, कोई ऐप वगैरह डाउनलोड नहीं कर सकते, यहाँ तक कि सिम कार्ड भी नहीं लगा सकते। लेकिन इस वॉच की कहानी अलग है। ये वॉच चलती है एंड्रॉइड ओएस के ऊपर और यहाँ पे आपको लिटरली गूगल का प्ले स्टोर देखने को मिलता है जिसके अंदर आप अपनी मनचाही ऐप्स को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए अगर आपको खाना ऑर्डर करना है, जोमेटो की ऐप है, वो आप यहाँ पे डाउनलोड कीजिए, उसका यूज करके आप खाना ऑर्डर कर सकते हैं। अगर आपको चैटिंग करनी है, व्हाट्सएप यूज कर सकते हैं। सोशल मीडिया चलाना है तो आप यहाँ पे Instagram को भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आपको वीडियोस देखने का शौक है, यूट्यूब का ऐप भी आपको यहाँ देखने को मिल सकता है और यूट्यूब पे वीडियोस भी आप प्ले कर सकते हैं। और सिर्फ इतना ही नहीं, अगर कैब वगैरह बुक करनी है तो वो भी इस वॉच का यूज करके पॉसिबल है। ऊबर की ऐप यहाँ पे चलती है जिसके अंदर जीपीएस का यूज करके आप अपनी लोकेशन बता सकते हो और कैब वहां तक आ सकती है। यानी कि वो सारे काम जो एक स्मार्टफोन के लिए आप डिपेंडेंट रहते हैं वो सारे वॉचेस के अंदर भी पॉसिबल है। यहाँ तक कि आपको लोगों को बताऊं कि यहाँ पे अगर आपको गेमिंग वगैरह करनी है तो जैसे कि जो बेसिक गेम्स होते हैं ना आपके सबवे सर्फर, टेम्पल रन, वो भी आपको देखने को मिलते हैं और उसे भी आप डाउनलोड करके एंजॉय कर सकते हैं, जो कि सरप्राइजिंगली काफी अच्छे भी यहाँ पे चल रहे थे। तो यार बात करें तो ये एक चीज है इस वॉच की जो इसे दूसरी वॉचेस से काफी अलग बनाती है। अब बात करते हैं ये वॉच इतना सब यहाँ पे कैसे कर सकती है। सबसे पहले तो यहाँ पे आपको एक क्वाड कोर सीपीयू देखने को मिलता है, टू जीबी की रैम है, सिक्सटीन जीबी की रोम स्टोरेज देखने को मिलती है आपको, प्लस यहाँ पे आपको टू इंच का एक एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है वन इस टू वन के एस्पेक्ट रेशियो के साथ। इसी के साथ ही बात करें एंड्रॉइड ओएस 8.1 के साथ चलती है। यहाँ पे आपको डेडिकेटेड सिम स्लॉट भी आपको देखने को मिलता है जिसके अंदर आप अपनी नैनो सिम लगा के यहाँ पे कॉल्स वगैरह अटेंड कर सकते हो और इंटरनेट भी चला सकते हैं। मैंने जियो सिम के साथ इसे टेस्ट किया, जियो के four G L T E network पे सपोर्ट करता हूँ, जो V O L T E calling उसे भी यहाँ पे सपोर्ट करता है। इसी के साथ ही 2.4 गीगाहर्ट्ज के वाईफाई का सपोर्ट है और ब्लूटूथ का भी सपोर्ट है। और यहाँ तक कि आप इस वॉच के साथ अपने टी डब्ल्यू एस ईयरफोन को पेयर भी कर सकते हैं और उसका यूज करके यहाँ पे अगर आप गाना प्ले करेंगे तो उसे आप अपने ईयरफोन्स में यहाँ पे सुन भी सकते हैं। ये एक चीज है जो इस वॉच को यहाँ पे दूसरी वॉच से काफी ज्यादा अलग बनाती है। और एक बात यहाँ पे आपको क्लैरिफाई कर देना चाहता हूँ, ये बिल्कुल एक स्मार्टफोन जैसा ही है, बस इसका जो शेप और साइज है ना वो थोड़ा छोटा कर दिया गया।
यानी कि रेगुलर स्मार्टफोन से कंपेयर करें तो जो साइज है वॉच का वो ऑलमोस्ट थ्री टाइम्स यहाँ पे कम हो चुका है, क्योंकि आमतौर पे जो फोन्स आते हैं वो सिक्स इंच के प्लस स्क्रीन साइजेस के साथ आते हैं। यहाँ पे टू इंच के अंदर ही आपको सारी चीजें देखने को मिलती है। और अगर आप लोगों को लगता है कि छोटी स्क्रीन साइज में आप टाइप कैसे करेंगे तो उसकी भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको वॉइस टाइपिंग का जो फीचर होता है वो भी मिलता है, जिसका यूज करके यहाँ पे जो वॉइस टाइपिंग वाली चीजें वो यहाँ पे आपकी परफॉर्म की जा सकती है। इसके साथ ही कुछ बातें इंपॉर्टेंट है इस वॉच से रिलेटेड। यहाँ पे आपको प्रॉपर आईपी रेटिंग देखने को मिलती है। नॉर्मल फिटनेस वॉचेस के जो फीचर होते हैं जैसे स्टेप काउंटर हो गया या फिर हार्ट रेट मॉनिटरिंग हो गया, ये भी आपको यहाँ पे इस वॉच के अंदर देखने को मिलता है। इसके साथ ही बिल्ट इन जीपीएस है, आप जीपीएस का यूज करके नेविगेशन का यूज कर सकते हैं। प्लस यहाँ पे आपको बिल्ट इन वेब ब्राउजर देखने को मिलता है, आप यहाँ पे अपनी वेबसाइट को ब्राउज कर सकते हैं। ऊपर से अगर कोई एपीके इंस्टॉल करना चाहे तो वो चीज भी यहाँ पे पॉसिबल है। कुल मिला के बात यह कि जो भी आप एक काम एक अपने बेसिक स्मार्टफोन से करते हैं वो सारे काम एक यहाँ पे एक वॉच से कर पाना यहाँ पे पॉसिबल है। नए टाइप का एक्सपीरियंस देने की कोशिश की गई है जो आमतौर पे वॉचेस के अंदर देखने को नहीं मिलता, और ये इस वॉच को यहाँ पे काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग बनाता है। और यहाँ पे आपको क्लैरिफाई कर सकता हूँ कि जैसे हम अपने नॉर्मल फोन को डेली चार्ज करते हैं ना, तो अगर आप भी इसे नॉर्मल फोन की तरीके से यूज करेंगे तो इसे भी यहाँ पर आपको डेली यहाँ पे चार्ज करना पड़ेगा, क्योंकि फंक्शनलिटी फीचर्स काफी ज्यादा यहाँ पर दे रखे हैं। इसके साथ ही बात करें तो वॉच के डिजाइन और बिल्ड के बारे में, तो डेफिनेटली ये जिंक अलॉय के साथ इसकी आपको बिल्ड यहाँ पर देखने को मिलती है। देखो देखने में काफी ज्यादा प्रीमियम लगता है और दो कलर्स में आता है, सिल्वर कलर ब्लैक कलर में। और जो स्ट्रैप्स आते हैं वो भी आपको काफी डिफरेंट कलर्स के यहाँ पे आपको देखने को मिलेंगे, डिफरेंट डिजाइन्स के देखने को मिलेंगे, जिसको अगर आप अपने टेस्ट के हिसाब से अगर आप देखना चाहे तो देख सकते हैं। यानी किसी को अगर प्रीमियम वॉच का एक्सपीरियंस चाहिए तो वो है, किसी को अगर स्पोर्टी लुक चाहिए, फंकी लुक चाहिए तो उस टाइप का भी यहाँ पे स्ट्रैप यहाँ पे अवेलेबल रहेगा। तो एक ओवरऑल बात करना चाहूंगा कि अगर आपको एक बेसिक स्मार्टफोन लेना है ना, तो उसका एक प्रॉपर रिप्लेसमेंट यहाँ पे आपको इस वॉच के अंदर देखने को मिल रहा है, जहाँ पे आप लिटरली म्यूजिक सुन सकते हैं, वीडियो देख सकते हैं, फोटोज को स्टोर कर सकते हैं और जो बेसिक एप्स होती है उनका भी यहाँ पे यूज कर सकते हैं और ऐप्स डाल डाल के वॉच की जो फंक्शनलिटी है उसे भी इंक्रीज कर सकते हैं। तो बात किया तो अब इस वॉच की कीमत क्या, तो लॉन्च डे जो प्राइस रखा गया इस वॉच का वो है 5999 और ये वॉच अब हो गई अवेलेबल फ्लिपकार्ट की वेबसाइट पे, Fire-Boltt की वेबसाइट पे और जो ऑफलाइन स्टोर्स होते हैं अक्रॉस द कंट्री वहां पे। तो दोस्तों ये थी कहानी Fire Boltt Dream wrist phone की। यहाँ पे आप लोगों के प्रोडक्ट यहाँ पे कैसा लगा बात नीचे comment बताना भूल। Thank you video देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.